देखो इसके बाद जो बात आती है वो कुछ छोटे मोटे बेसिक्स हैं, जैसे इस टर्म को देखो क्या लिख रहा हूं, क्या है ये, ध्यान देना बेटा, फोर्स। अच्छा फोर्स जो है ना दो तरीके की है, कंजर्वेटिव फोर्स और नॉन कंजर्वेटिव फोर्स। आओ, कंजर्वेटिव फोर्स कौन सी है? जो पहले फील्ड बनाती है फिर फोर्स लगाती है, ठीक है। अर्थ पहले ग्रेविटेशनल फील्ड बनाती है फिर किसी को खींचती है धकेलती है, बात पक्की है। लेकिन कुछ नॉन कंजर्वेटिव फोर्स होती है जिसको आपको फिजिकली टच ही करना पड़ेगा, जैसे झापड़। अगर मुझे किसी को झापड़ मारना है, मान लो ये एक बच्चा है उसको झापड़ मारना है, तो पहले उसे टच करना पड़ेगा ना, ठीक है। अगर मैं दक्ष को कहूं कि बेटा तू मेरी फील्ड में आ रहा है, मैं तेरे को झापड़ मार दूंगा, ऐसे कर दूं, तो कहेगा भैया चार और मार लो, क्या फर्क पड़ना है, क्योंकि हवा में मार रहा हूं ना मैं, मैं अपना झापड़ उसको तब तक क्या बोलेंगे पहुंचा नहीं सकता जब तक फिजिकली टच ना करूं। देखना चाहते हो डेमो? हैं, लाइव दिखाएं बेटा। तो ये बात को समझो। तो इसका मतलब कंजर्वेटिव फोर्स पहले फील्ड बनाती है, कंजर्वेटिव फोर्स पहले फील्ड बनाओ, क्या बनाओ? फील्ड, फिर उस फील्ड में काम करो, अट्रैक्ट करो या रिपेल करो, उस फील्ड के अंदर होकर। अगर उस फील्ड के अंदर कोई आया तो उसे अट्रैक्ट या रिपेल करेगा, अपनी फोर्स तभी एक्सर्ट करेगा जब उस फील्ड के अंदर कोई आएगा, ठीक है। पहले दायरा बनाओ, क्या बनाओ? ये मानती है ये force inverse square law, inverse square law, ठीक है। पाथ पे कुछ खास डिपेंड नहीं करती। और, और आपको जो मिले कंजर्वेटिव फोर्स के बारे में थोड़ा बहुत बता दो। नॉन कंजर्वेटिव फोर्स ये सब नहीं मानती, वो नहीं इनवर्स स्क्वायर लॉ को ओबे करती, वो फील्ड नहीं बनाती और वो सीधा ही अप्लाई करती है। हाँ, no need of physical contact, जरूरत नहीं हो तो भी ठीक, नहीं हो तो भी ठीक, no need of physical contact, ठीक है। कॉन्टैक्ट को क्यू से क्यों लिख दिया मैंने, कॉन्टैक्ट, ये लो। अब मैंने आपसे बोला क्या आपने ये वर्ड सुना, देखना जरा। कोई तुमसे पूछे ग्रेविटेशन क्या है, आप कहते हो फोर्स। किस चीज की फोर्स? मास की फोर्स। किसकी फोर्स? अब फोर्स दो के बीच में लगती है ना। अरे भैया फोर्स का मतलब क्या हुआ, ताकत लगा रहा है वो, फोर्स लगा रहा है, ठीक है, ठीक है। दक्ष से मैंने कहा हाँ भाई तूने आज अर्जुन को पीट दिया, हाँ भैया मैंने आज बहुत फोर्स लगाई, तो दो दांत तोड़ दिए, कमर पे मुक्का मारा, ठीक है, मुंह से खून की उल्टी हो गई, ये सारी अनुज अनुज।
ये जब सारी बातें चल रही थी तो ये एक बच्चे के बारे में हो सकती है बात? नहीं। दक्ष ने कहा भैया मैंने आज बहुत फोर्स लगा हवा में। अरे नहीं, कहा किसी को तो मारेगा ना अपोजिट में। तो ये ये फोर्स जो होती है ना, ये दो के बीच में लगती है, बिटवीन टू, और दो के ही बीच में लगती है, तीन के बीच में नहीं लगती। इस बात को ध्यान दो, तीन के बीच में कुछ और तरीके से मैं समझाऊंगा, इसमें फिर वेक्टर सम करना पड़ेगा। ये दो के बीच में लगती है अट्रैक्ट या रिपेल होना, ठीक है, तीन के बीच में नहीं लगती कभी भी। अच्छा, और अकेला तो क्या ही कहेंगे, कहेंगे उसको, हम फोर्स नहीं कह सकते फिर उसको। तो एफ इसको एफ डिपेंड करता है क्यू वन और क्यू टू पे, ठीक है। फिर अरे ग्रेविटेशन की बात चल रही थी ना, मास की बात है भैया, मैंने क्यू वन क्यू टू भी लिख दिया, एम वन और एम टू। एफ किस पे डिपेंड करता है बेटा? अच्छा, फिर जितना दूर है उस पर भी डिपेंड करता है। अगर मैं आपसे कहूं ये एक चीज है, इसकी ये फील्ड है, इस फील्ड में यहां पर कोई फोर्स नहीं लगेगी, यहां पर कोई फोर्स नहीं लगेगी, यहां लगेगी और ज्यादा और ज्यादा और ज्यादा, सबसे ज्यादा। जितना उसके नजदीक चला जाऊंगा फोर्स बढ़ जाएगी, जितना नजदीक चला जाऊंगा उतनी फोर्स। तो वो कहता है ये डिस्टेंस, इसी को कहते हैं इनवर्स स्क्वायर लॉ। ये इनवर्स में है, स्क्वायर भी है, किसका? डिस्टेंस का। तो F is directly proportional to M one M two upon R square. हाँ ना बोलो। F is directly proportional to M one M two upon R square. Proportionality का साइन हटाओगे कोई ना कोई कांस्टेंट आएगा, ग्रेविटेशन का कांस्टेंट है जी। जी क्या है? ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, ठीक। अब मैं आपसे बात कर रहा हूं कि क्या ऐसा नहीं हो सकता एक पॉजिटिव चार्ज है, उसने अपना एक दायरा बनाया और बाहर से एक पॉजिटिव चार्ज आ रहा है, यहां पर, यहां पर, यहां पर, यहां पर या यहां पर। अगर यहां पर वो पॉजिटिव चार्ज आया तो अट्रैक्शन रिपल्शन चालू हो गई। पॉजिटिव पॉजिटिव को क्या करता है? Similar charges repel each other. वहां पर क्यों नहीं बात करी? ग्रेविटेशन कभी रिपेल नहीं करता, सिर्फ अट्रैक्ट करता है। ग्रेविटेशन कभी रिपेल, हाँ बोल, हाँ कंजर्वेटिव फोर्स है, ठीक है, सारी फोर्सेस कंजर्वेटिव है जो अभी आज पढ़ाने जा रहा हूं मैं तुम्हें। Gravitational force, electrostatics force, magnetostatics force, ठीक है। तो मैंने देर से कहा कि जो प्लस प्लस को क्या करेगा? अट्रैक्ट या रिपेल? रिपेल करेगा। फिर उसके बाद बारी आती है कि माइनस का चार्ज आए तो क्या करेगा? अट्रैक्ट। अभी इसी टर्म में एक क्वेश्चन आया, ठीक है, सुनना जरा। पॉजिटिव चार्ज, पॉजिटिव चार्ज अट्रैक्ट करता है किसको? अब तुम कहोगे कितना आसान क्वेश्चन है, फिर बच्चे गलती करते हैं। वन मार्कर का पहला क्वेश्चन, पॉजिटिव चार्ज किसको अट्रैक्ट करता है? पॉजिटिव को, नेगेटिव को, दोनों को, नेगेटिव को और न्यूट्रल को। बोलो, पॉजिटिव चार्ज किसको अट्रैक्ट करता है? नेगेटिव को, है ना? सभी बच्चों ने इसको निशान लगाया और जीरो पाया। न्यूट्रल को भी करता है। तो आपको थोड़ा सा इतना सा ज्ञान होना चाहिए, इसका मतलब क्या है न्यूट्रल का। न्यूट्रल का मतलब है पॉजिटिव नेगेटिव बराबर की मात्रा में। अगर मैं इसके पास कोई पॉजिटिव चार्ज लाऊँगा तो वो उसके नेगेटिव को अट्रैक्ट करने लगेगा, क्या दिक्कत है? ठीक है, देखो ये,
पर रेपल भी तो होगा।
ये पॉजिटिव है, जैसे मान लो फर्स्ट फिंगर वाला ये पॉजिटिव है, ठीक है, ये, ये ले लो, ये नेगेटिव है, ठीक है, थर्ड है बेटा फिंगर, अरे ले भाई ले, ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, लेकिन ये क्या है, इसमें तो दोनों है, पॉजिटिव है नेगेटिव है। इसका मतलब ये तो नहीं है कि ये जीरो है, ना ना, इक्वल अमाउंट में प्लस फाइव और माइनस फाइव है। अब पॉजिटिव लाओ इसके पास, तो इसका नेगेटिव इसकी तरफ आने लगेगा, अट्रैक्ट हो जाएगा। तो वो पॉजिटिव की तरफ जो नेगेटिव अट्रैक्ट हुआ है वो इसका एक पार्ट है, पूरा नहीं है। इसके पास क्या दो चीजें हैं, इस पे पॉजिटिव भी है, इस पे नेगेटिव भी है, इसलिए ये न्यूट्रल है। ठीक है, ध्यान दो इस बात पे। देखो अब अगर कोई पॉजिटिव पार्ट किसी न्यूट्रल की तरफ जाए तो अट्रैक्ट होगा, ये गलती तो नहीं करोगे आज के बाद, अगले जो अब आने वाले बच्चे वो तो नंबर नहीं कटाएँगे ना, हाँ ना बोलो, ठीक है। अब आपने कहा भाई
यहाँ पे रेपल भी तो होगा तो कैंसिल नहीं हो जाएगा।
नहीं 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 नहीं, ये ऐसे पड़े होते हैं सारे के सारे, जमा घटा जमा घटा जमा घटा, जहाँ उन्होंने देखा जमा आया है, सारे घटा इस तरफ आ जाते हैं और सारे जमा उससे दूर हो जाते हैं, तो वो इतनी दूर हो जाते हैं वो सेकंड ले मैं बना देता हूँ। अभी कुछ दिख रहा है जमा घटा? नहीं, ऐसे हैं, बता फैले हुए हैं या एक तरफ है? फैले हुए। अब, अब इनमें से एक जमा आया और ये सारे घटा इस तरफ हो गए और सारे जमा दूर भाग गए। ये होता, समझ आया? वो पॉजिटिव रॉड के पास आते ही उस मटेरियल के सारे के सारे नेगेटिव इधर आएगा, सारे के सारे पॉजिटिव दूर भाग गए। तो क्या ये इसकी तरफ अट्रैक्ट होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? ठीक है, इसे इंडक्शन भी कहते हैं। मारो गोली इस बात को, आगे चलते हैं। अब मैंने आपसे कहा कि अगर मैं फोर्स की बात करूँ चार्जेस के लिए, मैंने बताया आपको चार्जेस के लिए नहीं, तो जैसे वो मास पे डिपेंड करता था, एक मिनट रुकना बेटा, ये चार्ज पे डिपेंड करेगा। मैग्नीट्यूड ऑफ दोनों चार्ज और इनवर्सली किस पे करेगा? प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटाओगे तो क्या आएगा? आओ जरा इसकी बात करें। जब हमने ये देखा ये इसका नाम है ग्रेविटेशनल कांस्टेंट। ये यूनिवर्सल कांस्टेंट है, इसकी वैल्यू होती है six point six seven into ten की पावर माइनस इलेवन। ये बदलती ही नहीं है, पूरे यूनिवर्स में यही रहती है, ये मीडियम पे डिपेंड नहीं करती। सुनो और याद रखो, ग्रेविटेशनल फोर्स मीडियम पे डिपेंड, इलेक्ट्रिक करती है, इलेक्ट्रिक करती है भैया। कैसे करती है? मीडियम पे डिपेंडेंट है। और ये छोटी छोटी बातें ना बहुत मायने रखती है। आप बताओगे मैम को तो मैम कहेगी हाँ ये तो बच्ची होशियार है, ठीक है, इसने तो पढ़ा है, पता नहीं कौन इतना होशियार टीचर है जो इसे पढ़ा रहा है, ठीक है। तो F is directly proportional to one upon four epsilon naught. वो एप्सिलॉन नॉट क्या है? मीडियम का कांस्टेंट। एप्सिलॉन नॉट क्या है? मीडियम का कांस्टेंट। ये जितना ज्यादा गाढ़ा उतनी फोर्स कम, जितना ज्यादा गाढ़ा उतनी फोर्स। अब मेरी बात सुनो, ये वैक्यूम है, शायद आपको ये बात कनेक्ट कर जाए, कर जाए तो बहुत अच्छी बात है, नहीं करेगी तो फिर समझा देंगे। एक वैक्यूम, दूसरा एयर, तीसरा वाटर। आ जाओ, मॉलिक्यूल्स देखें इनके किस तरीके से भरे हुए हैं, देखना बेटा जरा। मॉलिक्यूल देखो, वैक्यूम में मॉलिक्यूल नहीं होते, एयर में दिख रहा है, वाटर में ज्यादा है क्या? अब गौर भी, ये एक पॉजिटिव है, ये भी दूसरा पॉजिटिव है, इन दोनों को रिपेल करने से कोई नहीं रोक सकता है, होगा तो रोकेगा ना। समझ में आया? क्लास में लड़ाई होती है, जनरली लड़ाई नहीं होती ना, वो दो बच्चे हुल दे के रह जाते हैं, आप बाहर मिल, आप बाहर मिल, आप बाहर, उसके चार दोस्त उसको पकड़ के खींच लेते हैं और वो यूँ बोलता रहता है छोड़ एक बार, एक बार छोड़ दे तू बस, छोड़ देना उसको कुछ नहीं करेगा, ठीक है। अगर ऐसा हो कि दो बंदे लड़ाई कर रहे हो और आसपास कोई ना हो उनको रोकने वाला, तो, तो, तो अट्रैक्शन या रिपल्शन जो भी होनी फुल होगी, दोपहर दो होगी, है ना। वैसे वो बाल चूट चूट के लड़ रहे हैं, लेकिन छोड़ेंगे नहीं जब तक थक ना जाए, एनर्जी खत्म ना हो जाए, क्योंकि उनको कोई अलग कराने वाला नहीं। अगर उनके बीच में कुछ मॉलिक्यूल्स आ जाए तो उनकी फोर्स कम हो जाएगी। ऐसे यहां पर देखना, अब ये थोड़े नजदीक है, इनके बीच की फोर्स कम है, वहां फोर्स इतनी ज्यादा थी कि ये कम चार्ज पार्टिकल रह पाते थे, अब ज्यादा रहते हैं, अब, अब तो बहुत ज्यादा रहते हैं। जितना ज्यादा गाढ़ा मीडियम उतने ज्यादा चार्ज रहेंगे या कम रहेंगे? ये बड़ी समझने वाली बात है।
जितना मीडियम गाढ़ा उतनी फोर्स कम, जितनी फोर्स कम उतना ज्यादा सिमिलर चार्जेस रहेंगे। सिमिलर चार्जेस क्या करते हैं? रिपेल। आप ये दायरा बना लो इतना, ठीक है, ये दो चार्जेस है, ये इतने दूर रहते हैं, इनके बीच में कुछ नहीं है, दूर ही रहेंगे, इनके बीच में कुछ है नजदीक आ जाएंगे, इनके बीच में और कुछ है और नजदीक आ जाएंगे। क्यों? क्योंकि वो बीच में आकर इनकी रिपल्शन को कम करता है। अब भी समझ नहीं आया तो बताओ। तो अगर कोई तुमसे पूछे पानी में ज्यादा रहते हैं प्लस के चार्ज पार्टिकल्स या हवा में, तो आप कहना पानी में, क्योंकि पानी में फोर्स ज्यादा है। नहीं नहीं, फोर्स कम है। फोर्स कैसी? सिमिलर चार्जेस की। सिमिलर चार्ज में कैसी फोर्स होती है? रिपल्सिव। समझे? या हवा में तो नहीं जा रहा ना टॉपिक, ऐसा तो नहीं है कि इस पल्ले नहीं पड़ा, ठीक है। पहली बात दोनों के मैग्नीट्यूड पे डिपेंड करेगा। अच्छा, मैग्नीट्यूड जितना बड़ा उतने दूर दूर रहेंगे। हाँ बोल, परमिटिविटी का ही नाम है एप्सिलॉन not. Epsilon not English का एक वर्ड है, वो इंग्लिश का नहीं, इनकी भाषा का, ग्रीक या लैटिन में से कोई एक होती है बेटा। एबीसीडी होती है ना जैसे तुम्हारी, वैसे इनका होता है अल्फा बीटा गामा लैम्डा, उसमें से एक एप्सिलॉन, ठीक है, एप्सिलॉन और कुछ नहीं है। ई बोल ले, मार गोली एप्सिलॉन को, ई तो बोल सकते हैं, लेकिन इसका नाम परमिटिविटी ही है। चल मैं तेरे को एक बात बोलता हूँ, देखो बड़ा आसान होता है अगर आपको ना वर्ड समझ में आए। ये वर्ड में तू ये निकाल सकती है बेटा, पढ़ियो क्या लिखा है मैंने, परमिट। यहां ज्यादा परमिट कर रहा है या यहां ज्यादा परमिट कर रहा है चार्ज को रहने को? जितनी परमिटिविटी ज्यादा उतना परमिट ज्यादा करेगा चार्ज को रहने को, उनके बीच में फोर्स कम होगा। समझ आया? इस कमरे में मैं चाहता हूं कि आप सब बच्चे बैठो, तो मैंने यहां सत्रह डेस्क लगा दिए। कितने डेस्क लगा दिए? फिर आपने कहा भैया कोरोना है, तो क्या कोरोना परमिटिविटी कम कर देता है हमारी, हम एक से एक पे एक से ज्यादा बच्चे नहीं बैठ सकते, तो इस क्लास में कितने बच्चे बैठ सकते हैं? सिर्फ सत्रह, ठीक है। फिर आपने कहा भैया हमारे बीच में ना शील्ड लगा दो। सोचो और समझो, आप ना एक डेस्क पे दो बच्चों की जगह तो है, आप बीच में कांच लगा दो, वो कांच कोरोना को तो आने देगा नहीं और विजिबिलिटी भी नहीं रोकेगा, क्योंकि कांच तो पारदर्शी होता है, आप देख भी रहे हो, वो ग्लास आपको परेशान भी नहीं कर रहा, समझ रहे हो बेटा? वो एक ऐसा मीडियम बन जाएगा जो ज्यादा बच्चों को बैठने देगा। अब एक एक पे दो बैठेंगे और चौंतीस बच्चे बैठेंगे, तो परमिटिविटी किसने बढ़ाई? जब मीडियम गाढ़ा हो गया, बीच में कोई बैरियर आ गया, ठीक है। मैं ये नहीं कह रहा बच्चे लड़ाई की वजह से नहीं बैठ रहे, किस वजह से नहीं बैठ रहे? कोरोना। तो कोरोना एक तरीके का रिपल्शन है, क्या है, जिसको रोकने के लिए मैंने क्या करा, बीच में मीडियम डाल दिया। अब समझ में आया? तो उसको ही हम कहते हैं परमिटिविटी। ये छोटी मोटी बातें इसलिए बताई थी क्योंकि इसके एग्जाम में आ रहा है। ये क्लियर हुआ ग्रेविटेशन क्या है, ग्रेविटेशन से ये क्या है। अब कोई बच्चा क्या, मैं तो भैया मैग्नेट और पढ़ के छोड़ूंगा, तो ले भाई मैग्नेट क्या आ गया, देखना जरा एक बारी। ये मैग्नेटिक फोर्स है बेटा, ये मैग्नेटिक चार्ज है।
साउथ और नॉर्थ सुना कभी? बोलो, वही है ये, उनके बीच की दूरी है। प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटाओगे तो कांस्टेंट आएगा, जरा ध्यान देना कांस्टेंट कैसा, और अगर कोई कंपेयर करे तो बहुत ही अच्छी बात है। इसका कांस्टेंट सुनो, म्यू नॉट अपॉन में फोर पाई। जरा देखना पहले क्या था, one upon four pi epsilon naught, तो फोर पाई तो कॉमन है भाई। एक कहता है म्यू नॉट अपॉन में फोर पाई और एक कहता है one upon four pi epsilon naught. किसका फर्क है? अरे इसका और इसका, एक में म्यू नॉट एक में एप्सिलॉन not. Clear हुआ? तो दोनों एक दूसरे से उल्टे हैं जी बिल्कुल है। इसकी कोई वैल्यू होती है? हाँ, इसको बोलते हैं परमिएबिलिटी। परमिएबिलिटी, परमिटिविटी की क्या थी जो भी तूने बोला था परमिटिविटी, परमिटिविटी की थी 8.85 10 के पावर माइनस ट्वेल्व सिर्फ वैक्यूम के लिए, हवा के लिए ऑलमोस्ट उतनी, पानी के लिए इक्यासी गुना ज्यादा। ठीक है, अगर हवा में दो चार्ज रहते हैं या, आ, वैक्यूम में, तो पानी में कितने रहेंगे? टू मल्टीप्लाई में एटी वन, ज्यादा चार्जेस रहेंगे। ठीक है, माइका के लिए थ्री टू फोर टाइम्स होती है, अलग अलग चीजों के लिए अलग अलग होती है। ठीक है, ये मत बोलना माइका नहीं सुना, माइका सबने सुना, क्योंकि आजकल पेंट वगैरह के एड में आता है, है ना, इसमें मार्बल है, माइका है, फलाना है, ढिमकाना है। हाँ नहीं, सिर्फ एक ही की कर लो, एक की कर लो, उसके बाद उसको के से मल्टीप्लाई कर देना। एक एप्सिलॉन not की याद करनी जरूरी है, eight point eight five ten का माइनस ट्वेल्व, बस ये। नहीं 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 नहीं, के की अलग है, एप्सिलॉन की अलग है, दोनों अलग अलग काम आएंगे, अभी आएंगे, भविष्य में आएंगे जब बताऊंगा। ठीक, तो वो एट पॉइंट एट फाइव आपको लर्न होनी चाहिए। क्लियर हो गया यहाँ तक? तो आज की सभा यहीं समाप्त करते हैं। राधे राधे।